कि वाट आर मिस क्या वाएं है ने बीएज के बारे में उसके बारे में आपको बताना चाहूंगा तो सबसे पहला पॉइंट है मेरा कि वाई शूड माई हॉस्पिटल गेट एन ने बीएज हमारे अस्पदाल को ने बीएज क्यों कराना चाहिए बहुत कॉमन लोग कई बार मैं भी जब मार्केट में लोगों से मिलता हूं ने अस्पदालों के मालिकों से मिलता हूं तो सबसे पहले यह पूछ से मुछ से क्यों है क्या जरुगत ऐसे कराने क्या फायदा होगा मेरा तो सबसे पहला कंफ्यूजन जो वह यह है तो उसका जबाब है कि अगर हां आपको कराना चाहिए क्यों सबसे पहला कि बैटर पेशेंट केर के लिए मरेश की अच्छी देख भालोगी अगर आपका स्पिरेंड होगा एन फिच्प पैर मेंटर पर होगा आपको एंप्टरिंड होगा त्यक्ते आप क्या सारे standard follow हो रहे हो तो better patient care हो रही होगी, focused होगी, ठीक है, आज की rate में जो भी patient care हो रही हो तो आज भी रही है, लेकिन वो focused नहीं है, ना तो उसे कोई चेक करने वाला है, ना तो उसे कोई देखने वाला है, आप देख रहे हो तो proper monitoring नहीं हो रही है, मैं नहीं मानता है proper monitoring हो रही है, then to set a benchmark again the best practice, अगर आप एक benchmark set NABH कराते हो तो आप बहुत साइच चीजों के against में एक benchmark set करते हो, आप अपने चीजों को evaluate करते हो और अपने आपको evaluate करते हो, कि आज मैं इस हज़तक चीजों को ले आया हूं, इतना improvement आ गया है, तो मुझे नहीं लगता औरों के आपको खुद के लिए भी अपने NABH पर focus करना चाहिए, then recognition at national level, higher name and frame, जैसे आप अस्पदाल NABH हो जाता है आपका, तो आप national level पे आपकी नाम उस list में add-on हो जाता है, और आप कहीं न कहीं, name of fame के साथ में, आप proudly किसी को भी बताते है, हाँ, मेरा अस्पदाल NABH है, so it means that we have understood कि आपका अस्पदाल में quality or standard follow होता है, then higher footfall, जादा से जादा मरे जाएंगे, क्योंकि धे सारी insurance companies, government agencies, और other agencies, आपके अस्पदाल को रिक अगनाइस करेंगी, और यह मानेगे कि आपका अस्पदाल NABH standard follow करता होगा, तो इसलिए आपका footfall भी बढ़ेगा, then help in propagating medical tourism, medical tourism क को लेके आपको focus होगा, और आप लोग international patient को भी accept कर पाएंगे, higher satisfaction of employee, employee का satisfaction level बढ़ेगा, क्योंकि कहीं न कहीं, जो rules and regulation NABH ने employees के लिए बनाये हैं, वो भी follow होगे, तो सकता है, शादा आजना follow हो रहा हूं, sense of pride for the employee, employee के लिए pride वाला moment होता है, जो कि आप बोल सकते हो, जब तो आप बताते हो, कि सर, मैं NABH अस्पदाल से आया हूँ, और मेरे अस्पदाल में NABH के सारे standard follow होते हैं, then, next question, it is too expensive, बहुत अरे यह तो बहुत खर्चे की बात है, तो बहुत खर्चे वारी बात है, रहार मैं नहीं कराना चाहता है, यह तो बहुत ज़्यादा कर्चा हो पता होना चाहिए, then, the first answer is, first impression may be the same, but analysis proved otherwise, आज के rate में आपको लगता हो कि यह costly है, लेकिन जब यह बार NABH standard को आप implement कर लेते हो, तो आपको समझ में आता है, कि आपके स्पदाल में क्या कमियाती हैं, और क्या सुधार हो गए है, then, benefit outperform the expense, जब benefit दिखाई लेते हैं, तो आ यह नहीं है, मिली quality तुदर गई है, थोड़ा बहुत अगर पैसे खच हो रहा है, तो कोई बात में, then, quicker turnaround time for patient leading to higher return, बहुत बार ऐसा होता है, कि patient जब इस तरीकी की feeling लेके जाता है, कि आपका turnaround time बहुत कम है, patient waiting time का, discharge का, sampling का, तो उन्हें लगता है, जल्दी जल्दी काम हो जाता है, फटा-फट सब कुछ हो जाता है, तो मुझे वहीं जाना चाहिए, so, returns ज्यादा आने लगते हैं, ज्यादा चीज़े होती, क्यूंकि आप इसी मजबूरी में करते हैं, क्यूंकि आप अपना turnaround time calculate कीजिए, और हर बार analyze करिए, then, reduce infection and re-admission leading to reduce cost of patient care, कहीं ना कहीं, अ समस्य भी खतम नहीं होगी है, वापस हो जी मरीच जो discharge हो पी चला गए, वापस हो जी कमी के साथ में वापस आ गया है, यह चिदी और प्रॉब्लम के साथ में आ गया है, जो कि उसकी वड़िया से हो गई है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है, कि आपका infection rate down होता है, अगर आप नबीचे standard को follow करते हो, और आपका re-admission के number कम होते हैं, और इसके साथ patient की cost भी कम होती है, it is difficult to exercise for us to achieve, बहुत साथ लोग यह कहते हैं कि हमाया जी तो बहुती मुश्किल काम है यह और हम यह नहीं लगता है कि हम नबीच करा पाएंगे, तो मेरा उन सब के लिए जवाब है, no, आप गलत सोच रहे हैं, आपको बस positive attitude की जवाता है, थोड़ा सा चीजों को खुझ से सीखने की जवाता है, जादा देन दूसरों पर depend होना, it's better कि खुझ से focus करना, तो मुझे लगता है कि सबसे पहला point है, it is more of an attitude related problem, आपको ऐसा खुझ से लगता है, attitude related problem हो सकती है, ना कि एक individual की problem होता है, ना कि सब की, पूरी public की problem, then, India, we as a rule do not like change, हम कई बार ऐसा क्या होता है, कि हम बहुत लोग ऐसा feel करते हैं कि जो हमने सोच लिया है, वही सही है, और कुछ सही नहीं है, तो don't make our own rule, so be focused and इस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, कि लोगों के आप किस तरीके की चीज़ों पर focus कर रहे हैं, मुझे, then, lack of appreciation, knowledge about accreditation, कई बात लोगों को अता ही नहीं होता है, कि NMVS के क्या फायते हैं, और किस तरीके से उसे implement किया जा सकता है, so, ना तो वो उसको इस बारे में सीखना चाते हैं, ना तो वो समझना चाते हैं, सीड़े नहीं है, तो मुझे लगता है कि ऐसे लोगों को थोड़ अपने एटिटीटीट चेंड करने ज़गता है, then, if non-professional entities can aspire for accreditation, what stop the most professional and skill-dependent industry to achieve the same, कई बार क्या होता है, कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, जो कि कई बार, मैं कहना नहीं चाहिए, बट मुझे कहना पड़ेगा कि कई बार, लोग अपनी कॉलिफिकेट, कई बार, ऐसे लोग मुझे टकराते हैं, जो कि non-qualified हैं, या skilled नहीं है, और उनके मुझे से फिर ऐसी बार पर निकलती है, कि नहीं यार, हमें तो ये बेकाल की चीज़ लगती है, हमें तो समझे नहीं आता है, होना के, तो मुझे ल कोशन है, और hospital owners का इस चीज़ पर बहुत बार मेरे पास कोशन आता है, कि क्या हमें अपने अस्पदाल की building में changes करने होंगे, क्या-क्या बदलाव करने होंगे, क्योंकि हमें नहीं लगता कि हम कर पाएंगे, तो मेरा जवाब है, कि ना, आपको इस चीज़ को लेके, बहुत गाइडलाइन को, like building की जो गाइडलाइन से हैं, जिसको national building code कहते है, NBC, NBC guideline को focus करने होंगे, आपको कहते हैं, आपको कहते हैं कि fire की जो guideline है, उनको focus करने होंगे, तो वो animation नहीं बनाई है, government agencies नहीं बनाई है, so don't be confused, database कभी नहीं कहता है, कि आपके building में यह होना चाहिए, आप not universally true, it depends some from case to case, definitely, NAVH standards do not stipulate any building related standards, especially glass, stonework, architectural, ramp, lift, ownership of the department, instance, or is upon issues related to patient care and safety good for all गन्स, NAVH हमेशा, इन पातों पर ज्यादा फोकस करता है, कि patient की safety कहते होगी, patient care कैसे better होगा, इन चीज़ों पर ज्यादा फोकस करता है, then, अगेर मैं बात करना चाहूँगा कि modification building में continuation की, कि issues instead upon a more organized working systematic process, NAVH ज्यादा फोकस करता है, कि आपका जो working process है, वो systematic हो, organized हो, disaster, fire और protection के case में आपके क्या facilities है, क्या protocols है, securities के क्या facilities है, क्या protocols है, infection control पर आप कितना focus करते हो, waste management पर आप कितना focus करते हो, effective record management, patient and personal पर कितना focus है, अब यहाँ पर मैं बात करके समझाना चाहूँगा, यहाँ पर effective record management में patient and personal की बात हो रही है, patient means आपके patient के record, जो पेशन फाइल से संबंदेत हो सकते हैं, आपके software से related हो सकते हैं, और personal की बात है, यहाँ पर employees की जो files होती है, उनके बारे में बात हो रही है, then extended stress upon reliability of system, process and outcome, which is to be built into the system, अब यहाँ पर ज्यादा focus है, कि आप अपन system पर focus है, कि हर महीने के महीने उसे meeting की तुरू, audit की तुरू, interviews की तुरू, और survey की तुरू, उन्हें analyze करते रहिए, और उनका data collect करते रहिए, और उनको analyze करिए, इस पर ज़्यादा focus करता है, ज़्यादा बील्डिंग के उपर, then, इने बीच implementation is a very costly project, तो मुझे लगता है कि क किस तरीके से हमें अपनी cost कम करने हैं, उसमें example के तौर पर हम अगर अपनी footfall को बढ़ाते हैं, तो हमें कहीं न कहीं कुछ खर्चे भी करने होते हैं, हम अपनी agency, higher rates from agency, impaneled agencies हमें, कई बाद कुछ ऐसी agencies होती है, जो कि NABH करने के वाद आपके rates बढ़ा देती है, 10%, 15% आप rates बढ़ाते हैं, तो कहीं न कहीं, वो cost आप वहां से भी manage कर सकते हैं, जब हम NABH पर focus करते हैं, तो treatment की cost हमारी हद तक कम हो जाती, infection rates हमारे कम हो जाते हैं, हम पर legal cases नहीं होते, जो कि बहुत बढ़ी cost होती hospital और doctors के लिए, then better employee satisfaction leading to lower employee turnover and high productivity, जब हमारे पर employees ज्यादा motivated रहेगा ज़्यादा certified रहेगा, तो हमारे turnover भी better होगा, और हमारी productivity भी एक्षी होगी, अब ऐसा क्यों होगा, क्योंकि हम NABH के तहर्त, employees को free of cost हम training दे रहे होंगे, उन्हें educate कर रहे होंगे, उन्हें skilled बना रहे होंगे, तो बहुत सारे hospital क्या करते हैं, कि बस कुछ दिन ही training करते हैं, मुझे लगता है कि आप सब लोगों को मिलके अपने जहां पर भी आप काम करते हो, वहां पर regular training sessions को conduct करना चाहिए, staff को motivate करने लिए different approaches को follow करना चाहिए, जैसे मैंने बहुत सारे hospital हो में देखा है, कि लोग star rating system follow करते हैं, कि हम month of the star choose करेंगे, कि हम कौन से employee सबसे अच्छा थ हैं, कि best employee का parameter क्या होगा, क्या rules and regulation होगे, उसमें example के तरफ सकता है, उसकी attendance and death 100% होनी चाहिए, उसकी छुटी जितनी उसे allowed हैं सिर्फ उतने ही लेनी चाहिए, उसकी performance अप्रेजर जो 6 मिने में एक बार हो दी हो हमेशा better रहती है, बहुत सारे उसके feedback, उसका immediate senior उसका feedback कैसा है बहुत तरीके सा हम employee को motivate कर सकते हैं और award कर सकते हैं, then, it is really fruitful and important for hospital, बहुत सारे लोग कूछते हैं, कि ये बाकिये में बहुत fruitful होगा हमारे लिए, क्योंकि ये बड़े शहरों के लिए तो ठीक है, बट हमारे लिए तो मुझे नहीं लगता ठीक है, बट मुझे ऐसा नहीं लेके और टायर वन सिटी, अब ये टायर वन और टायर टू सिटी का concept बहुत बड़ा है, जो कि मैं आपको बात में सब्जाओंगा, ठीक है, तो मुझे लगता है कि इस चीश पे भी बहुत ज़्यादा focus है, इसमें एक example है, कि हर शहर में बहुत सारे लोगों के पास insurance policy होती हैं, जिनको कहीं न कहीं किसी न कहीं, ओगनाइशन में जाके अपने treatment कराना होता है, cashless facility के लिए, वो अपने पैसा नहीं पे करना चाहते है, क्योंकि उनको government ने facility दी हुए, उनकी insurance company ने facility दी हुए, तो वो लोग ऐसे अस्पतालों का chain करते हैं, जो कि already NABH हो, या जो कि already impan कौन बिल लेने जाएगा, कौन discount की बात करेगा, मुझे लगता है कि अब वो समय आ गया है, कि आपको अपनी सोच को थोड़ा सा बदलने की ज़वद है, क्योंकि अगर आप corporate hospital का structure देखें, तो उनका revenue का 70% part, मैक्स, मेदानत्रा, फोटेज, या कोई भी बड़ा पताला है, 30% ही सिर्फ cash patient होते हैं, तो जब वो इतने वड़े set ups वो अपने impairment सिर्फ चला रहे हैं, तो आप भी सोची कितना revenue आता होगा, जो कि आप भी cater कर सकते हैं, अब आप देखो कि वो दिन चले गए, जब वो बड़े बड़े शहरों में अपने अस्पदाल और अपनी इंडस्ट्री और अपनी चीज़े लेके आते थे, आज ये सारी ओगनाइशन्स जो हैं, वो छोटे चोटे शोटे शहरों में भी अपने अपने set up लेके आ रही हैं क्यों? क्यों उन्हें पता है कि बड़े शहरों की मुकाबले अब छोटे शहरों में इन सरीके से business को establish करना ज़्यादा आसान होगा और revenue कमाना ज़्यादा आसान होगा तो अगें मैं यहां पर एक पॉइंट पर फोकस करने चाहूंगा बहुत साहे लोग मुझसे कहते हैं involved too much of paperwork and documentation in N.A.B. तो इस चीज़ का मैं आपको जवाब देना चाहूँगा those not used to proper record keeping are likely to complain for sure बहुत साहे लोग क्या करते हैं कि proper record keeping ना होने की वैसे proper record ना होने की वैसे proper documentation ना होने की वैसे वह हमेशा complain करते हैं और बहुत साहे चीज़ों की कम्यों को हमेशा सामना करते हैं जिसके अगर हम प्र पेपर पर प्र प्र करेंगे करें और अने कि अपर करेंगे और प्रोवेशनल और एनिमेट एंटरफैसे अर एक्सपेक्टेड तो मेंटेन सटेन बेसिक एस्टेंडेड और मिनिमम इस्टेंडेड अगर आप फॉलो करते तो कुछ नो कोई सब्सक्राइब करना ही होगा चाहते और ना चाहते हुए मुझे लगता है आपको आगे बढ़ना चाहिए और आपको आपको समझे ना चाहिए अगर आप आपके सारी रिक्वार्मेंट पुरी हो जाए है हर एक तरीके से तो टुडेश पेशेंट इस वेल इनफॉर्म्ट सब्सक्राइब करना ही चाहिए तो कई बार ऐसा हुआ है कि पेशेंट ने भी कंप्लेंट किये मेरे पास कई अस्पदालों की कंप्लेंट हुई और बाद में उनका सड़न इंस्पेक्शन किया गया जिसमें यह पाया गया कि वह प्रॉपर प्रेपर नहीं कर रहे तो मैं आप सब को यह सिखाना चाहूंगा कि जब कभी आप यह को फॉलो करते हैं तो हमेशा के लिए फॉलो करें रादर देन एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के लिए कि मुझे रखता है थोड़ा सा एक पॉइंट पर मैं आप फोकस करना चाहूंगा कि हमारे कईवर में चैलेंज आता है कि हमारे जिए डॉक्टर होते हैं वह एग्री नहीं करते हैं एक पॉइंट करने के लिए तो यहां पर मैंने कुछ पॉइंट बनाया है जो कि मैं आपक बर रहे हैं वह ठीक है सही है आप चाहिए तो चेक कर लिए और जैसा आप कहेंगे वैसे उसके इसाफ से चीज़ को भरेंगे तो मुझे लगता है उन्हें बार बस एक बार पॉइंट लेने की ज़वत है उन्हें सही बात बताने की ज़वत है वह आपके फेवर में आ हमें जब भी कभी हम कोई नहां बदलाओ लेकर आते हैं तो हमें हमेशा अपने कमफर्ट जोन से बाहर आना होता है चाहें घर में कोई बदलाओ आएगा तो हमेशा आपको कुछ नब कुछ कमफर्ट जोन से बाहर आना होगा तो अगें यह समझना होता है कि उनको लगता ग क्योंब करना होता है कि वह चीजें हमें या अदर स्टाफ की है और फिर हमें डॉक्तर्स को मोटिवेट करके रखना होता है एक मैसेज एड्रस करना चाहिए अपने सारे कंसुलिटेंट्स को कि यह कितना जबूरी और क्यों जबूरी है अगर वह स्थीज का मैसेज देते हैं तो फो लोग आपको सपोर्ट करेंगे बट कई बार क्या होता है कि अगर इस तरी के मैसेज नहीं देता है और डिरेक्टली एक परसनल एक्जामपल हमेशा कई बार दूसरे पहला पड़ाओ रखते हैं किसी भी नए काम को लेगे तो हमेशा हमें कुछ देखते हैं और डिफिक्रिटीज आते हैं तैंक्ये सो मच गोड़